हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम यहाँ पे कुछ अलग तरह का नाश्ता बनाने वाले हैं, जो सबको खूब पसंद आने वाला है और सब खूब तारीफ़ भी करने वाले हैं। तो दोस्तों, अक्सर क्या होता है ना कि बच्चे घर पे दाल खाने में आनाकानी करते हैं और जब हम उसी दाल का कोई अलग सा नाश्ता बनाकर बच्चों को देते हैं तो वह बच्चों को खूब भाता है। तो आज हम कुछ ऐसा ही नाश्ता बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे मिर्च ली है, लाल और हरी, छोटा अदरक का टुकड़ा लिया है, कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं, थोड़ा सा टमाटर का टुकड़ा है और दाल ली है मैंने यहाँ पे चना दाल एक कप। तो इसको हम पानी में भिगो देंगे दो से तीन घंटे के लिए। तो देखिएगा मैंने इसको पानी में रखा था दो से तीन घंटे के लिए और ये फूल गई है। तो दोस्तों अब हम इसको पीस लेंगे। तो इसमें डाल देते हैं दो मिर्च और दो लहसुन की कलियाँ और बहुत ही थोड़ा सा यहाँ पे हम हींग डालेंगे, क्योंकि इससे क्या है ना, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार इसमें और थोड़ा सा चाट मसाला डाल लेंगे इसमें। बस अब हमें इसमें बाकी कुछ नहीं डालना है। और दोस्तों आप इसमें आधा कप पानी डाल लीजिएगा, वरना यह पिसेगी नहीं। तो चलिए मैं इसको पीस लेती हूँ यहाँ पे। तो मैंने इसको पीसा। तो आप देखिएगा, आप इसे ना तो ज़्यादा गाढ़ा करें और ना ही इसको ज़्यादा पतला करें। आप इसको ऐसा ही रहने दीजिएगा। आपको इसे ज़्यादा बारीक पेस्ट भी नहीं बनाना है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम अब एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। तो देखिएगा, मैंने सारा पेस्ट जो है वो निकाल लिया है और अब हम इस पेस्ट को एक तरफ रख देते हैं। मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, उसमें पानी रखा है और उसके ऊपर मैंने छन्नी रखी है और छन्नी के ऊपर मैंने देखिएगा तेल भी लगाया है। और अब हम इसके ऊपर चम्मच की मदद से इनको रखेंगे। तो दोस्तों इन्हें बफौरी भी कहा जाता है। तो देखिए मैंने सारी रख दी है इसमें। तो हम इन्हें स्टीम से ही पकाने वाले हैं। तो इनको पकने में 20 मिनट लगते हैं। तो मैंने ढककर पकाया है 20 मिनट और 20 मिनट के बाद देखा तो ये पककर तैयार हो गई हैं। तो चाकू की मदद से देख लेते हैं। ये देखिएगा, चाकू से देखा तो इस पर दाल नहीं चिपकी, यानी कि ये पक गई हैं। तो अब आप इन्हें बड़ी ही सावधानी से हटा लीजिएगा। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, बहुत अच्छे से स्टीम हुई है ये। दबा के दिखाती हूँ। तो दोस्तों ये तो अब तैयार हैं। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में अलग निकाल कर रख देते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा नाश्ता है। तो इनको अलग रखते हैं और तब तक इसका तड़का तैयार कर लेते हैं हम। तो मैंने यहाँ पे चार चम्मच ऑयल लिया है और इसमें डालते हैं जीरा। तेल को गर्म होने पर और अदरक और लहसुन मैंने चॉप कर लिया है, ये एक चम्मच है, इसको भी डाल देते हैं। हरी मिर्च है और लाल मिर्च है, इनको भी डाल देते हैं। मैंने थोड़े बड़े पीसेस कट किए हैं ताकि अगर आपको ना खाने हो तो आप बाद में इनको निकाल सकें। तो चलिए इनको हम थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। इनको चलाते रहेंगे हल्का हल्का। तो ये थोड़े से गोल्डन हो गए हैं तो अब इसमें हम एक या दो मसाले ऐड कर लेंगे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और थोड़ा सा चाट मसाला ले लेते हैं फिर से। और बहुत ही थोड़ी सी आधा चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर लिया है और इनको चलिए अब मिक्स कर देते हैं। हल्का सा पका लेते हैं इनको। और इनको हल्का सा पकाने के बाद इसमें टमाटर डालेंगे। तो याद रखिएगा टमाटर को हमें ज़्यादा गलाना नहीं है, बस हल्का सा ही चला लेंगे। और थोड़ी देर के बाद हमने जो बफौरी तैयार की थी उनको हमें इसमें ऐड करना है। तो देखिएगा मैंने सारी इसमें डाल दी है यहाँ पे। और बस अब हमें इनको मिक्स करना है, यानी कि जो मसाला है वो सारा का सारा बफौरी में अच्छी तरह से मिल जाना चाहिए। तो बफौरी तो पकी हुई थी, तो बस हमें मसाला इसमें मिक्स करना है। तो चलिए दोस्तों देखिएगा मैंने बहुत अच्छे तरीके से इनको मिक्स कर लिया है और अब यह टेस्टी सा नाश्ता बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है खाने के लिए। तो चलिए अब हम इसे सर्विंग के लिए भी निकाल लेते हैं। तो मैंने इनको एक प्लेट में सर्विंग के लिए निकाल लिया है दोस्तों, और अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप इन्हें सर्व कर सकते हैं, आप इन्हें चटनी के साथ खाएं या ऐसे भी खाएं, बहुत ज़्यादा यमी लगने वाला है। तो दोस्तों आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छी रेसिपी है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो में। बाय दोस्तों।